साथ दो।
आपके नेता हैं बीजेपी के, इन्होंने तो ये भी कहा था कि मैं 90 परसेंट जो है भद्रवाह के लिए दूंगा, 10 परसेंट चिराला के लिए दूंगा और 0 परसेंट जो है bhalessa के लिए कहा था।
जी।
और जो 0 परसेंट bhalessa के लिए दे रहा था तो उससे आप क्या Hilly District की उम्मीद रखते हैं?
देखिए देखिए वो पिछली बार का उनका मुद्दा था, इस बार 2024 है, वो 2014 हो चुका है। वो देखिए आज हाँ, नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं है, बात सुनिए।
यानी कि साल चेंज होते हैं तो मुद्दे भी चेंज होते हैं।
2024 में भद्रवाह के लिए भी वो उतना ही काम कर रहे हैं जितना भलेस के लिए काम कर रहे हैं। चिराला के लिए भी उतनी मतलब उनकी जो है एक नीड है, उनकी जो संघर्ष हो रहा है वो सेम है, तीनों खित्तों के लिए सेम है। बाकी ऐसा कुछ नहीं। आज भलेस वालों को Hilly District की ज़रूरत है, भद्रवाह वालों को फुल फ्लेज डिस्ट्रिक्ट की ज़रूरत है, वो मिल जाएगा, ऐसी बात नहीं है। ये कोई चोरी छुप के हम बात नहीं करते, हम बिल्कुल आपके चैनल के माध्यम से पूरे अपनी आवाम को, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के आवाम को ये बताना चाहते हैं कि आप अपने कैंडिडेट को भारी से भारी अक्सरियत में जिताने का काम कीजिए और फिर आप देख लीजिए कि आपके कैंडिडेट ने कितना काम किया, आपका कैंडिडेट क्या उस काबिल है या नहीं है। मैं अपनी भद्रवाह कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि आप बगैर किसी ज़ात पात के, बाकी लीडर, ये बाकी जो लीडर लोग हैं, ये आपने एक कहावत सुनी होगी कि डूबती हुई किश्ती पे कोई नहीं बैठता है। यहाँ भारतीय जनता पार्टी की किश्ती जो है वो बड़ी मजबूत है, वो बड़ी ज़बरदस्त किश्ती चल रही है। लिहाजा मैं हर किसी के साथ ये, हर किसी को ये बोलना चाहता हूँ कि आप आइए मिल के हम काम करते हैं।
Fair Voice News में आप सबका बहुत बहुत स्वागत। मैं आपका मेज़बान रियाज इरफान एक बार फिर से आपके सामने रूबरू हो रहा हूँ। आज मैं आपके साथ मिलाने जा रहा हूँ एडवोकेट भूरी सिंह, जो भद्रवाह bhalessa Chirala कॉन्स्टिट्यूंसी से जो है असेंबली का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे और अब जो है ये विड्रा हो चुके हैं। आइए इन्हीं की ज़बानी जानते हैं आखिर जो है इन्होंने फॉर्म फिल क्यों किया था और विड्रा होने का जो है क्या पर्पस रहा। सबसे पहले आपका स्वागत करते हैं।
जी धन्यवाद।
क्या कहना चाहेंगे आप जो है एक असेंबली का इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे, कहीं ना कहीं फॉर्म भी फिल कर चुके थे, लेकिन उसके बाद में जो है अचानक से आपने रुख क्यों बदल लिया, अचानक से जो है आप विड्रा क्यों हो गए, क्या पर्पस रहा इसमें आपका?
जी। देखिए, आप सभी जानते हैं कि मैंने 2014 में भी आ, ये असेंबली इलेक्शन कंटेस्ट किया हुआ था, तो उसमें मेरा आ, जो मैनिफेस्टो था, आज भी उसी मैनिफेस्टो को लेके मैंने अपना कदम आगे बढ़ाया हुआ था। लेकिन आज मैंने जब ये देखा और मेरा मैनिफेस्टो जो, जिसमें मेरा पहला पॉइंट ये था कि अपने bhalessa का जो आ, सिस्टम है, यहाँ का Education system, यहाँ का हेल्थ सिस्टम, यहाँ की रोड्स, यहाँ का टूरिज़्म, अपनी भद्रवाह जो इलाका है, चिराला जो है, मैक्सिमम लोगों की जो शिकायतें रही हैं अपने Education system को लेके रही हैं, अपने हेल्थ सिस्टम को लेके रही हैं, टूरिज़्म को लेके रही हैं, तो इन्हीं बातों का मद्देनज़र रखते हुए मैंने अपना फॉर्म जो फिल किया हुआ था और मैं कंटेस्ट करने जा रहा था कि अपने कम से कम अपने इन मुद्दों को आगे कहीं ना कहीं पहुंचाया जाए और मैं एक लोगों की आवाज़, एक आम इंसान की आवाज़ बन के मैं अपने इस मिशन को आगे कामयाब कर सकूं। जैसा
अचानक से ऐसा क्या हुआ क्या भूरी सिंह के जो है पूरे वो कहते हैं जज्बात बदल गए अंदाज बदल गए क्या आपने जो है अचानक से जो है तो विड्रा हो गया?
देखिए, इसमें मेरे संगठन का बहुत बड़ा रोल रहा। मेरा संगठन एक ऐसा संगठन है कि जो पूरे भारत देश में और पूरी वर्ल्ड उस संगठन को जानती है। उस संगठन के साथ जब मेरी बातें हुई और मैंने अपने जो ये मैनिफेस्टो शो किया कि मेरा सबसे पहले मैनिफेस्टो मैं अगर bhalessa से हूँ तो bhalessa में सबसे पहले हमारा Hilly District hona bohot zarori hai, क्योंकि bhalessa में ये ऐसा, ऐसी जगह है कि जो जहाँ पे दो कंस्टिट्यूएंसीज को ये टच करती है। यहाँ के लोग एक किस्म की कुर्बानी दे रहे हैं, कुछ आधे लोग भद्रवाह में हैं, आधे लोग जो हैं वहाँ अपनी डोडा कंस्टिट्यूएंसी में हैं। तो यहाँ का जो सबसे पहला हमारा मुद्दा है वो सबसे पहले ये मुद्दा है कि यहाँ पे Hilly District hona bohot zarori hai. हम अपने भद्रवाह में भी जो है डिस्ट्रिक्ट, वहाँ के लोगों की भी डिमांड है कि हमें भी डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है, वहाँ भी डिस्ट्रिक्ट मिल जाएगा। अपने Chirala बेल्ट की बात करूँ, वहाँ पर भी बहुत सारे मुद्दे हैं। और अपने जो मैंने लास्ट में विड्रा किया वो इसलिए, इसलिए विड्रा किया जब मैंने अपनी पूरी बात अपनी भारतीय जनता पार्टी अपने संगठन के सामने जब मैंने रखी थी तो संगठन ने ये पूरा आश्वासन दिया, अपने भारतीय जनता पार्टी ने आश्वासन दिया कि हमारा पहला काम जो होगा वो bhalessa में जो है वो Hilly District देने का काम होगा। और यहाँ
लेकिन देखिए Hilly District का जो सवाल है तो ये डीपीएपी के जो है कुछ वर्करों ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस दी है, उसमें भी जो है ये कहा कि हमें जो है Hilly District चाहिए। आप भी कह रहे हैं Hilly District चाहिए, जो भी विड्रा हो रहा है वो Hilly District की मांग कर रहा है। क्या जितने भी भाजपा के अलावा कैंडिडेट जो है इंडिपेंडेंट थे या दूसरी पार्टी थे, क्या सिर्फ हिली Hilly District की ही मांग है?
जी हाँ, bhalessa के लोगों की सिर्फ और सिर्फ जो है यही मांगे हैं। और भी है, यहाँ का Education system है, यहाँ का हेल्थ सिस्टम है, यहाँ का टूरिज्म है, और बहुत सारी जो छोटी-छोटी हमारी बातें हैं, बिजली पानी को लेके, हमारा जो है एस पी ओज़ को लेके, हमारे डेली वेजर्स को लेके हमारे मुद्दे हैं। और भारतीय जनता पार्टी एक वाहिद एक ऐसी पार्टी है, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है भारतीय जनता पार्टी की है। और मैं अपने रियाज
यानी कि आप भारतीय बीजेपी को जो है आप समर्थन करने चाहते हैं।
जी हाँ, मैंने भारतीय जनता पार्टी को मैंने समर्थन किया है। वो इसलिए समर्थन किया है क्योंकि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो अपनी भारतीय जनता पार्टी की है। और मैं अपने रियाज जरगर साहब को ये पूरा दावे के साथ ये बताना चाहता हूँ कि आप आइए मेरी भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़िए, और अगर आपको Hilly District ना मिले तो हमारा नाम बदल देना। ये मैं पूरे भलेस वालों को बताना चाहता हूँ। भलेस के जितने वोटर हैं, आप अपने मजहब को छोड़िए, जात पात को छोड़िए, आइए अपने बच्चों के फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए आप भारतीय जनता पार्टी को भारी से भारी अक्सरियत में वोट देकर इनको जीत, जिताने का आ, काम करें।
लेकिन Hilly District तो आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस भी दे सकती है, कांग्रेस भी दे सकती है, और बीजेपी को ही आप क्यों सपोर्ट कर रहे हैं? बीजेपी का ये भी कहा जा रहा है कि बीजेपी जो है भड़काऊ भाषण देती है, कहीं हिंदू मुस्लिम की राजनीति, कहीं जो है तो अलग अलग किस्म के जो है भड़काऊ भाषण देती है, तो फिर आप है बीजेपी के साथ ही चल रहे हो, बीजेपी के गुनगुना रहे हो आप?
ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, सबको मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी वाहिद एक ऐसी पार्टी है जिसका नारा है, नारा है सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास। सारे पूरे वर्ल्ड में विश्वास
लेकिन विश्वास कहाँ रहा सबका? एक लीडर ने पिछले दिनों जो है एक काफी तेजी में जो है उनकी वीडियो वायरल हो रही है, उसने साफ तौर पे ये कहा है कि हमारी जो लड़ाई है, ये लड़ाई जो है हमारी आतंकवादियों के साथ नहीं है, ये हिंदू मुस्लिम की लड़ाई है।
नहीं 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 ऐसा जी जी नहीं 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 नहीं
वहां पे तो साफ तौर पे ये लग रहा है कि आप बीजेपी के लीडर जो है भड़काऊ भाषण दे रहे हैं और वो लीडर जो है असेंबली का इलेक्शन भी कंटेस्ट कर रहे हैं।
जी, ऐसा कुछ नहीं है। वो एक अपना ही एक सनातन का प्रोग्राम जा रहा था और वो बहुत पुरानी वीडियो है, आज की वीडियो ऐसा कुछ नहीं है। और वहाँ पे बहुत भावुक हुए थे क्योंकि बहुत पुराने हमारे बहुत सारे साथी शहीद हुए हैं।
लेकिन भड़काऊ भाषण तो दी है ना पहले भी।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं, भड़काऊ इसमें क्या है, क्योंकि नेचुरल सी बात है कि जहाँ पे बहुत सारे लोगों का कत्लेआम शरेआम हुआ था तो उन्होंने वही बात दोहराई थी, बाकी इसमें ऐसा कुछ नहीं।
लेकिन मुसलमानों ने भी तो शहादत दी है, जैसे आप जानते जानते हैं डॉक्टर मुजीबुर रहमान, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो हमारे रिश्तेदार थे बशीर अहमद जो एसपीओ थे, उसके बाद में अगर मैं यहाँ की बात करूं और काफी ज्यादा जो है मुसलमान भी तो उसमें शहीद हुए हैं।
जी हाँ, बिल्कुल हम मानते हैं, सारे मुसलमान भाइयों ने भी यहाँ पे बहुत सारी शहादतें दी हुई हैं, हमें कदर है और हम हर किसी के जज्बात के साथ हैं। हमें ऐसा कुछ नहीं है कि वो हिंदू है वो मुसलमान है, ऐसा कुछ नहीं है। जिन जिन की भी ये जो कुर्बानियाँ लगी हुई हैं, पूरा देश उनकी कुर्बानियों को सलाम करता है। ऐसा कुछ नहीं है कि हम कभी कहीं जाके कोई बात करेंगे, हमारे लिए जात पात कुछ नहीं है। ये संगठन, हम एक संगठन के लोग हैं और संगठन हमें यही सिखाता है कि आ, हमारे लिए हर कोई इंसान बराबर है।
लेकिन
हम इंसानियत के नाते और हम हर इंसान को जो है साथ चलाना चाहते हैं।
लेकिन देखिए भाजपा है अगर तो वो तो सबकी सरकार है, पीएम साहब तो सबके हैं, जो भी है साहब की ही सरकार है। लेकिन एक लीडर ने फिर कहा कि हमारे जो आज सनातन धर्म का राज है।
ऐसा कुछ नहीं है। सनातन धर्म देखो, कभी कहीं मंदिर का प्रोग्राम है, कहीं सनातन का प्रोग्राम है, तो वहां तो नेचुरल सी बात है, वहां भजन भी गाएंगे, वहां आरती भजन भी होगा, ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन लेकिन पॉलिटिक्स में जो है सेकुलरिज्म जरूरी होनी चाहिए।
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल है, बिल्कुल है, हर इंसान जी बिल्कुल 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 जी जी, हम मानते हैं, ऐसा कुछ नहीं है।
आप आप तो खुद एडुकेट हो, आप जो है इन एक्ट आपने काफी ज्यादा एक्ट पढ़े होंगे, आपको तो खुद पता होगा।
आप आइए, जिस कैंडिडेट ने ऐसी बात कही हुई है वो एक लोकप्रिय नेता है, वो हर किसी का नेता है, उसके पास कोई हिंदू मुस्लिम की ये राजनीति नहीं है और पूरी यहाँ की जनता जानती है, ऐसा कुछ नहीं है। कभी कहीं भजन कीर्तन चला होता है, वहां पे इंसान बोल देता है कि ये सनातन की बात है। भाई सनातन की बात तो है, इसमें कोई दोहराई <laughs> वो वाली मसला ही नहीं है। बाकी आप घबराइए नहीं, आइए आप हम मिलके साथ चलें। मैं रियाज जरगर साहब को भी ये खुले पूरे मीडिया के सामने आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूं कि आप आइए, जुड़िए। हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो भाजपा सरकार है, और वो भाजपा सरकार ए, एक ऐसी सरकार है कि जो वादा करेगी वो निभाएगी। भलेस वालों के लिए ये Hilly District देना भाजपा सरकार के लिए, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, ये बड़ी मामूली सी बात है। रियाज साहब को हम ये और पूरे रियाज साहब के साथ जो जितने जुड़े हुए लोग हैं, पूरी मैं अपनी भलेस की आवाम को ये हाथ जोड़कर ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आइए, बहुत अच्छा मुद्दा है, आप आइए, फ्रैंकली आइए, भाजपा का साथ दीजिए, बच्चों का फ्यूचर सिक्योर कीजिए, क्योंकि कहाँ भद्रवा है, कहाँ डोडा है, अगर हमें इधर ही यहाँ Hilly District मिल जाता है तो इससे बड़ी बात हमारे लिए क्या हो सकती है। और हम पूरे दावे के, के साथ कह सकते हैं कि रियाज साहब बड़ी अच्छी बात है, आपकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है सारी दुनिया यहाँ भी जो है भलेस के लोग देख रहे हैं, तो हम यही कहेंगे।
रुझान का क्या लगता है आपको, क्या रुझान है जो है बीजेपी की जीत होगी भद्रवाह कॉन्स्टिट्यूएंसी से?
देखिए, यहाँ भारतीय जनता पार्टी का जो उम्मीदवार है, बड़ा सबका एक बड़ा चहेता नेता है और अभी जो है जीत हमारी भारतीय जनता पार्टी की ही जीत होगी। और लोगों को भी आ, ये सोचना चाहिए कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट हमारी है तो भाई नेचुरल सी बात है, अगर स्टेट में भी अगर ये गवर्नमेंट बना रहे हैं तो साथ दो, खुल के साथ दो।
लेकिन जो आपके नेता हैं बीजेपी के, इन्होंने तो ये भी कहा था कि मैं 90 परसेंट जो है भद्रवाह के लिए दूंगा, 10 परसेंट चिराला के लिए दूंगा और 0 परसेंट जो है bhalessa के लिए कहा था।
जी
और जो 0 परसेंट bhalessa के लिए दे रहा था तो उससे आप क्या Hilly District की उम्मीद रखते हैं?
देखिए देखिए वो पिछली बार का उनका मुद्दा था, इस बार 2024 है, वो 2014 हो चुका है। वो देखिए आज हाँ, नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं है, बात सुनिए, 2024 में भद्रवा के लिए भी वो उतना ही काम कर रहे हैं जितना भलेस के लिए काम कर रहे हैं, Chirala के लिए भी उतनी मतलब उनकी जो है एक नीड है, उनकी जो संघर्ष हो रहा है वो सेम है, तीनों खित्तों के लिए सेम है, बाकी ऐसा कुछ नहीं।
यानी कि साल चेंज होते हैं तो मुद्दे भी चेंज होते हैं।
आज भलेस वालों को Hilly District की ज़रूरत है, भद्रवा वालों को फुल फ्लेज डिस्ट्रिक्ट की ज़रूरत है, वो मिल जाएगा, ऐसी बात नहीं है। ये कोई चोरी छुप के हम बात नहीं करते, हम बिल्कुल आपके चैनल के माध्यम से पूरे अपनी अवाम को, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अवाम को ये बताना चाहते हैं कि आप अपने कैंडिडेट को भारी से भारी अक्सरियत में जिताने का काम कीजिए और फिर आप देख लीजिए कि आपके कैंडिडेट ने कितना काम किया, आपका कैंडिडेट क्या उस काबिल है या नहीं है, आप देख लीजिए।
लास्ट पे आपका क्या मैसेज रहेगा लोगों के लिए या जो लीडर हैं उनके लिए क्या मैसेज है?
मैं अपनी भद्रवा कंस्टिट्यूएंसी के लोगों को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि आप बगैर किसी ज़ात पात के, बाकी लीडर, ये बाकी जो लीडर लोग हैं, ये आपने एक कहावत सुनी होगी कि डूबती हुई किश्ती पे कोई नहीं बैठता है। यहाँ भारतीय जनता पार्टी की किश्ती जो है वो बड़ी मजबूत है, वो बड़ी ज़बरदस्त किश्ती चल रही है। लिहाजा मैं हर किसी के साथ ये, हर किसी को ये बोलना चाहता हूँ कि आप आइए मिल के हम काम करते हैं, आप आइए हमारे बच्चों का फ्यूचर सिक्योर करने के लिए और देश को मजबूत बनाने के लिए, bhalessa को मजबूत बनाने के लिए, भद्रवा को मजबूत बनाने के लिए, Chirala को मजबूत बनाने के लिए, और जो भलेस वालों की जो स्पेशल आज डिमांड हो रही है कि भलेस के लोग हम उसी को वोट करेंगे जो हमें Hilly District दे सकता है। तो भलेस वालों, आपको सबको पता है, आपको सबको मालूम होना चाहिए कि हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट है और भारतीय जनता पार्टी जो है वही आपको Hilly District दे सकती है। बाकी ये जो आ, बाकी पार्टीज़ के लोग हैं, ये खोखले दावे आपको सत्तर पिछले सत्तर सालों से आ, खोखले दावे सुनाते आ रहे हैं, ये सपने ऐसे आ, सुनाते आ रहे हैं, लिहाजा इनकी बातों पर मत आइए। आप आइए, भारतीय जनता पार्टी का फुल सपोर्ट कीजिए और आपको हर आपकी डिमांड जो है पूरी होगी।
शुक्रिया टाइम देने।
Thank you, thank you so much.
ये थे मेरे साथ है एडवोकेट भूरी सिंह जी। इनका साफ तौर पे ये कहना है कि अब बीजेपी जो है एक सेकुलर जमात है, एक गरीबों की और मजलूमों की पार्टी है। इनका कहना है कि जिसको अगर जो भी मुद्दे लेने हैं वो बीजेपी ज्वाइन करें और बीजेपी में आ जाएं और आपने जो है हर एक जो है डिमांड पूरी कर सकता है। देखते रहिए Fair Voice News, जुड़े रहिए रियाज इरफान के साथ। खुदा हाफिज।